Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. तो चलो बच्चों, अब जो हम प्लस टू की मैक्रो Economics डिस्कस कर रहे हैं, उसका जो हमारी सीरीज़ चल रही है चैप्टर की national income and related aggregates, हम उसको ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो चलो शुरू करते हैं। अब देखो बेटे, अब हमने बात करनी है हम domestic product at market price and factor cost. ठीक है, हम लोग जीडीपी एंड NNP हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमने Market Price और Factor Cost की बात करनी है। तो ये देखो, market price and factor cost ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ये क्या है, जो हम लोग आपकी सिंप्लिसिटी के लिए ज़्यादा हम लोग टू सेक्टर या थ्री सेक्टर की बात करते हैं। पहले हम टू सेक्टर की बात करेंगे। टू सेक्टर इकोनॉमी में तो सिर्फ टू ही सेक्टर्स होते हैं। दो सेक्टर्स कौन से होंगे? House hold and producer sector. जैसे आप लोगों ने जब हमने वो किया था सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, वो मैंने आपको आपकी सिंप्लिसिटी के लिए प्लस टू लेवल में है ही टू सेक्टर इकोनॉमी का house hold and producer sector, ताकि बच्चों को इजीली समझ आ जाए। ठीक है, तो वैसे ही अगर दो दो सेक्टर इकोनॉमी है, हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर सेक्टर है, इसमें कोई और दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि इसमें ना गवर्नमेंट सेक्टर होता है ना इसमें रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड या एक्सटर्नल सेक्टर होता है। दिक्कत सारी कहाँ आती है? जब आपकी ये आ, जो है गवर्नमेंट सेक्टर आ जाता है, क्योंकि इस सेक्टर में जो हमारा हाउस होल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर उसके बीच में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। क्यों नहीं दिक्कत? क्योंकि वहाँ पे Market Price और Factor Cost एक ही बात है उसमें, क्योंकि हमने जो है उसमें डोमेस्टिक इनकम और National Income में कोई डिफरेंस ही नहीं है। पर जहाँ पे हमारे गवर्नमेंट और एक्सटर्नल सेक्टर आ जाता है वहाँ पे चीज़ें आती हैं, मैटर करती हैं। ठीक है, तो अब हम पहले बात करते हैं Factor Cost की। Factor Cost क्या होती है? अब आप लोगों ने डिस्कस किया था, मैंने आपको समझाया भी था Factor Cost में क्या है, जो हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को जो हम उनकी सर्विसेज के लिए उनको रेन्यूमरेशन पे करते हैं। हम किस फॉर्म में पे करते हैं? Rent, interest, profit and wages, इसी फॉर्म में देते हैं। तो ये जो हम उनको रेन्यूमरेशन दे रहे हैं ये cost of factor of production है, ये Factor Cost है। ठीक है, सारे इनपुट्स की। दूसरी बात आती है Market Price की, क्योंकि हमारी जो हमने पहले इसका जो हमारी आ, वो है आ, हेडिंग है वही market price and factor cost ही हम डिस्कस कर रहे हैं। तो Market Price क्या है? Market price is the final value of products being sold which includes indirect taxes. अब देखो आप Market Price क्या होता है, आप मार्केट से अपने लिए एक पेन लेके आए हो, आपको एक पेन चाहिए, उस पेन के ऊपर टैक्स लग रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स उसके बीच में इंक्लूड है। जो कॉस्ट में एक कंज्यूमर को जिस प्राइस पे कंज्यूमर को मिलेगा that is a market price. ठीक है, अब बात आती है कि हमने देखो, अब मैंने आपको बता दिया Market Price क्या होता है और Factor Cost क्या होता है। अब आपको बेटे ये जब आगे आप National Income वाला चैप्टर करोगे ना, उसका ये बेस है। तो बेस में क्या आपको बेसिकली इसमें ये मैंने आपको ये बताया है कि जब आप अपने, जैसे ग्रॉस से आपने नेट में जाना है तो आपने डेप्रिसिएशन को ग्रॉस से नेट में डेप्रिसिएशन को माइनस करना है, ठीक है। डोमेस्टिक से नेशनल में जाना है तो net indirect indirect sorry net factor income earn from abroad को हमने देखना प्लस या माइनस करना है, ठीक है। अब तीसरी चीज़ आ रही है Market Price और Factor Cost. एक चीज़ ध्यान में रखना, market price and factor cost में जब हमने Market Price से Factor Cost पे जाना है, ठीक है, तो हमने इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस कर देने हैं। Market price minus indirect taxes is equal to factor cost. इसका मतलब क्या हुआ, बड़ी आइटम कौन सी है, Market Price, क्योंकि Market Price के बीच में हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, ठीक है। और जब हमने Factor Cost से इन Market Price पे जाना है तो हमने ऐड करने हैं नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। ये बेटा ये जो आपका National Income वाला चैप्टर है उसमें यही तीन चीज़ें हैं, Market Price से Factor Cost पे कैसे आना है, या आपने ग्रॉस से नेट पे कैसे जाना है, या आपने डोमेस्टिक से नेशनल पे जाना है, या इनका सब तीनों का उल्टा, तो आपने कैसे जाना है। आपको सिर्फ यही तीन चीज़ें अगर पता होंगी बेसिक तो आप कर जाओगे, बाकी आपको फॉर्मूले सब बच्चे learn कर लेते हैं। बट बच्चे मेन दिक्कत कहाँ क्रिएट करते हैं, जब उनको ये नहीं पता चलता मार्केट से Factor Cost पे जाना है कैसे, डोमेस्टिक से नेट पे कैसे जा, नेशनल पे कैसे जाना है, ग्रॉस से नेट पे कैसे जाना है। तो मैंने आपको ये पूरे चैप्टर में आपको आराम से समझाया हुआ है कैसे आपने क्या चीज़ प्लस माइनस करनी है। तो ठीक है, अब ये ध्यान रखना Market Price से जब Factor Cost पे हम जाएंगे तो हमने net indirect taxes minus, minus करने हैं, और Factor Cost से जब हमने Market Price में जाना है तो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐड करने हैं, ठीक है। अब बात आती है कि नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं। Net indirect taxes is nothing but indirect taxes minus subsidies. जो हमें सब्सिडीज मिलती हैं आप इनडायरेक्ट टैक्सेस में से उनको माइनस कर दोगे, then you will get net indirect taxes. और जब आपने Market Price से Factor Cost पे आना है तब आपने नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस करने हैं, मतलब आपने इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडीज। ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। अब बात आती है, समटाइम्स आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाता है Market Price और Factor Cost का डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो ये देखो डिफरेंस में क्या है कि जो market price is the final value of goods and services, जो मैंने आपको बताया था, जो आप जिस प्राइस पे आप लोग खरीदते हो, वो factor cost is the total value of inputs that go in into the manufacturing of product, जो आपके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की आती है वैल्यू, ठीक है। Market price is a price that a buyer pays to purchase the commodity, जैसे पेन के लिए हमने किया था। And factor cost concerns each of the factor of production, उसने चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के land, labour, capital and entrepreneur, चारों चारों का देखना है किसको हमने कितना उसको उसके रिटर्न में उसको रेन्यूमरेशन देनी है, ठीक है। Then market price considers subsidies received and taxes paid, ठीक है ना। जो मैंने आपको बोला N I T net indirect taxes, वो कंसिडर करता Market Price, पर जो आपका Factor Cost है वो कंसिडर नहीं करता, does not account for subsidies received and taxes paid. And last is market price is equal to factor cost plus net indirect taxes and factor cost is market price minus net indirect taxes. इसका मतलब क्या है, जो आपकी Market Price है वो बड़ी है वैल्यू और जो Factor Cost है वो छोटी है, ठीक है। तो इसको ध्यान से कर लेना, समटाइम्स ये पेपर में डिफरेंस आया था या एमसीक्यूज में भी इनमें से कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है, ओके। अब देखो वही चीज़ जो मैंने आपको बताई भी थी कि जहाँ पे बच्चे मेनली गलती करते हैं, कन्वर्जन करनी है NDP से जीडीपी, मींस नेट से हमने ग्रॉस पे जाना है, कुछ नहीं है। देखो NDP है Market Price और जीडीपी Market Price, चेंज क्या करना है, नेट को हमने ग्रॉस में जाना है। जब नेट से हमने ग्रॉस में जाना है तो क्या होगा, सिर्फ डेप्रिसिएशन प्लस होगा, बाकी कोई कुछ नहीं चेंज हो रहा। तो GDP MP is equal to NDP MP plus depreciation, ठीक है। और यही अगर आप उल्टा चलो, जीडीपी से आपने NDP में आना है, जैसे यहाँ पे मैंने कराया है, तो वो क्या करोगे, डेप्रिसिएशन को माइनस कर दोगे, नेट में से आप डेप्रिसिएशन, ग्रॉस में से आप डेप्रिसिएशन माइनस कर दो, then you will get net NDP, ठीक है। Now comes GDP MP into GNP MP. हमने अब देखो इसमें सिर्फ GDP means gross domestic product को हमने ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में जाना है, एमपी मतलब Market Price पे ही है दोनों चीज़ें। नेशनल और डोमेस्टिक के लिए चेंज के लिए क्या क्या हम देखते हैं, net factor income from abroad, हमने सिर्फ इस चीज़ को ही देखना होता है, ठीक है। अब इस केस में gross national product at market price से को हमने लेके आना है, मतलब वहाँ पे पहुँचना है। जीडीपी एमपी में हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे net factor income from abroad and we will get GNP MP. ऐसे ही ठीक है। अब अगर NNP MP, NNP NP हम पे हमने जाना है तो NDP MP minus net factor income from abroad, ये प्लस और माइनस आपने ध्यान रखना है, हमने क्या करना है और दूसरा कौन सी हमने टर्म लेनी है। Net factor income from abroad हमने कम ले, कब लेना है, राइट, डेप्रिसिएशन हमने कब लेनी है, और हमने N I T means net indirect taxes हमने कब लेने हैं, वो आपने ध्यान रखना है। अब बात आती है GDP at factor cost. GDP at factor cost क्या होती है? GDP at factor cost is nothing but जो आपके फैक्टर्स ऑफ इनकम है वो सारे ले लो, compensation of employees, rent, interest, profit, interest, यही होते हैं। ग्रॉस है मतलब डेप्रिसिएशन भी होगा, ठीक है। This is the easy way to remember the things. मैं बहुत आसान तरीके से आपको बता रही हूँ जैसे आप इजीली उसको रिमेंबर कर सकते हो, ठीक है। अब बारी आती है NDP at factor cost. NDP at factor cost में क्या होगा, आपकी सिर्फ डेप्रिसिएशन होगी, बाकी सब कुछ होगा, compensation of employees, rent, profit and interest, ठीक है। देन कम्स एंड, अगर अब हमने कन्वर्ट करना है NDP at factor cost को जीडीपी एट Factor Cost में, ठीक है। पहले Market Price का क्या था, Factor Cost का है। ये आपको सिर्फ ये समझाने के लिए मैंने की है ताकि आपको पता चले जब हमने ग्रॉस से हमने ग्रॉस से हमें ग्रॉस निकालनी है, हमने NDP को हमने जीडी जीडीपी में करना है Factor Cost में, तो उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ता है Factor Cost है या Market Price है, सिर्फ आपने डेप्रिसिएशन को प्लस माइनस करना है। अगर आपने जीडीपी एफसी निकालनी है और एनडीपी एफसी आपको दे रखी है तो उसमें डेप्रिसिएशन प्लस करोगे, you will get GDP FC, और NDP FC is equal to GDP FC minus depreciation, ठीक है। देन कम्स सेम वही आगे चीज़ आती है हमारी नेशनल और डोमेस्टिक में, उसमें हमने net factor income from abroad करेंगे Factor Cost के लिए। GNP at factor cost is equal to GDP at factor cost plus net factor income from abroad, ठीक है। और अगर हमने NNP एफसी निकालनी है, NNP FC is equal to NDP FC plus net factor income from abroad, ठीक है। अब एक और चीज़, NNP at factor cost क्या हुआ, मतलब उसमें कौन कौन सी चीज़ें आई हमारी, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ आई, रेंट आया, प्रॉफिट आया, इंटरेस्ट, जो आपकी फैक्टर इनकम्स होगी, प्लस इसमें और क्या ऐड करना है, net factor income from abroad, क्योंकि NNP at factor cost है। और एक चीज़ ध्यान रखना है, NNP at factor cost को ही हम National Income बोलते हैं, ठीक है। अगर आपको डायरेक्टली पूछा गया है National Income क्या होती है, बताया गया तो, तो ठीक है। अगर आपसे NNP at factor cost पूछी गई है तो कंफ्यूज नहीं होना, वो मतलब National Income ही पूछी गई है आपसे, ठीक है। So this is all about today's video. If you find any difficulty, you are most welcome to give your feedback in the comment box. Thanks for watching.